आखिरकार इंतजार अब खत्म हो रहा है। एशिया कप का रोमांच 30 अगस्त बुधवार से शुरू होगा। ग्रुप ए के पहले मुकाबले में पाकिस्तान और नेपाल के बीच मैच खेला जाएगा। 20 साल के रोहित पौडेल की अगुवाई में नेपाल की टीम का सामना वनडे रैंकिंग में नंबर एक पर काबिज पाकिस्तान से होगा। नेपाल की टीम 10 टीमों के साथ मैच खेल चुकी है और सात के खिलाफ जीत दर्ज की है। ऐसे में पाकिस्तान की टीम को सावधान रहना होगा। अभी तक नेपाल ने संतावन वनडे में से 30 में जीत दर्ज की है। नेपाल की टीम की बात करें तो इनके पास सेटल बैटिंग यूनिट है। कप्तान रोहित पौडेल सबसे अधिक रन बावन मैचों में चौदह सौ उनहत्तर रन अपनी टीम के लिए बनाए हैं। Wicket keeper batter Aasif Sheikh भी ताबड़तोड़ बल्लेबाजी के लिए जाने जाते हैं। आसिफ ने इकतालीस पारियों में से एक सौ ग्यारह सौ सत्तासी रन बनाए हैं। ओपनर कुशल भुर्तेल भी तिरालीस पारियों में नौ सौ छियासी रन बनाए हैं। लेकिन इनका सामना दुनिया के बेहतरीन pace attack Shaheen Shah Afridi, Haris Rauf, Naseem Shah, Mohammad Wasim से होना है, जो इनके लिए बिल्कुल आसान नहीं होगा। नेपाल की बॉलिंग एक कमज़ोर कड़ी है, इनका पेस अटैक कमज़ोर है तथा एक साथ नहीं खेलता है, बदलाव होते रहते हैं। ऐसे में संदीप लामिछाने को प्रमुख भूमिका निभानी होगी। अभी पूरी टीम को बड़ी टीमों के साथ खेलने का अनुभव कम है। ऐसे में पाकिस्तान की टीम नेपाल के ऊपर एक बड़ी जीत दर्ज करके अपने एशिया कप के सफ़र को शानदार शुरुआत देना चाहेगी। दोस्तों, आपको क्या लगता है कल मैच में कौन सा खिलाड़ी सबसे ज़्यादा रन बनाएगा या फिर कौन सा खिलाड़ी सबसे अधिक विकेट लेगा? कमेंट करके ज़रूर बताएं तथा वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।